जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे C W C league two one day का जो मॉर्निंग में मुकाबला खेला जाएगा नेपाल वर्सेज पीएनजी के बीच में। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेना है। हमारे पीआर फैमिली से आप देखोगे तो नेपाल वर्सेज यूएई के बीच में जो लास्ट मुकाबला मीन्स आज के दिन जो खेला गया था मुकाबला, वहां पे देखिए उनतीस रुपया लगा के भाई साहब दो लाख रुपया विन किए थे। जीएल एक रैंक, वो भी प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करते हुए देख लीजिए आपके सामने ये लोगो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तीन पॉइंट का मार्जिन था और वह सब उनतीस रुपया लगा के दो लाख रुपया विन किए थे। तो उन्होंने क्या फार्मूला यूज किया था वो मैंने आपको ऑलरेडी इस वीडियो में बता रखे हैं। नीचे आप आओगे तो यहाँ पे आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा कि dream11 जीएल जब भी आप खेलोगे तो कौन सी आपको तरीका अपनाना है। उसके बाद दोस्तों हमारी जो अभी मिशन चल रही है पचास हज़ार सब्सक्राइबर की यूट्यूब पे, वो आईपीएल से पहले दोस्तों अगर अचीव हो जाती है तो वहीं यहाँ पे पचास हज़ार रुपीज़ का बिल्कुल फ्री गिव अवे आप लोगों के लिए रखा हुआ है। इसको लेके मैंने आपको इस वीडियो में ऑलरेडी डीपली बता दिया, जिसको मैंने पिन भी करके ऊपर रखा हुआ है। तो आप पिन मैसेज के ऊपर क्लिक करके इस वीडियो को जाके देख सकते हो और सिंपल तरीका से आप यहाँ पे आ, कह सकते हो कि एक गिफ्ट भी विन कर सकते हो। पचास हज़ार रुपीज़ तक यहाँ पे जो है फ्री गिव अवे अमाउंट रखा गया है। अब बात करूँ विनिंग परसेंटेज को लेके, तो यहाँ पे नेपाल की टीम क्लियर फेवरेट होंगी और इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे अस्सी परसेंट के आसपास। बात करूँ पीएनजी को लेके, तो इसके विनिंग चांसेस आपको महज बीस परसेंट के आसपास देखने को मिल जाएगा। ग्राउंड होगा कीर्तिपुर का, जहां पे नेपाल की टीम जो है हमेशा एज लेती है और मैंने आपको आज के वीडियो में ऑलरेडी बोल रखा था कीर्तिपुर पिच पे ललित राजवंशी गेम में रहने वाले हैं और भाई साहब क्या चार विकेट उन्होंने लेके प्रूव कर दिया कि क्यों मैंने आपको वो चीज़ बोला था। अब आइए हम देखते हैं दोनों टीम का पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकता है। तो बात करेंगे नेपाल की तरफ से आपको दिख जाएंगे के वुटल, आसिफ शेख, कुशल मल्ला, रोहित पौडवाल, भीम सरकी, आरिफ शेख, गुलशन झा, दीपेन सिंह आयरे, उसके अलावा संदीप लामिछाने, सोमपाल कमी, ललित राजवंशी और यहाँ पे आपको दिख जाएंगे गुलशन। गुलशन झा यहाँ पे मेंशन नहीं है, गुलशन झा आपको खेलते दिखेंगे ऊपर जो आपको दिख रहे हैं, ठीक है ना। बात करें पीएनजी की तरफ से किपलिंग दौड़ीगा, हिड हिरी एस वो असद वल्ला सी अमीनी, आर क्यूरे सी सॉपर एन वनुआ के मौर्या, उसके अलावा यहाँ पे हिलावाड़े आपको दिख सकते हैं, चांसेस कम होंगे। फिर आपको दिख जाएंगे सेमो और नीचे से यहाँ पे आपको टॉनी उड़ा में भी खेलती नजर आ जाए।
बात करूं पॉइंट्स टेबल में दोनों टीम का पोजीशन को लेकर तो नेपाल की टीम आपको दिखेंगी नंबर चार पे, चौंतीस में सत्रह जीते हैं, पंद्रह हारे हैं, एक इनका रहा है, नो रिजल्ट। टोटल इनके पास छत्तीस पॉइंट है। बात करेंगे सामने वाली टीम को लेके तो पीएनजी है नंबर सात पे, चौंतीस में से पांच जीते हैं, अट्ठाईस हारे हैं, टोटल इनके पास ग्यारह पॉइंट है। बात करूं दोनों टीम के लास्ट मैच को लेकर तो पीएनजी की जो टीम है वो लास्ट मुकाबला खेल के आ रहे हैं यूएई के साथ, जहां पे पीएनजी की टीम ने उनको फैंटी दे दी थी। पहले बल्लेबाजी करते हुए पीएनजी ने बोर्ड पर लगाए थे टू फोर सिक्स रन, जहां पे कैपलिन दोरी का 55 के थे, हिरी हिरी 77, एस बो 81, असदवल्ला जीरो, सी अमीनी चार, आर क्यूरे एक सौ पर दस, एन वनुआ दस, के मौर्या एक, हिली वारे चार। इसके अलावा एस के मियाँ यहाँ पे बल्लेबाजी करने नहीं आए थे। गेंदबाजी में बात कर लूँ तो यहाँ पे एस के मियाँ सात ओवर पचपन रन एक विकेट। पहले गेंदबाजी में आपके लिए अच्छे पिक हो जाएंगे, डेथ स्पेशलिस्ट माने जाते हैं। के मौर्या के ऊपर आप ध्यान देके चल सकते हो, यहाँ पे आपके लिए ट्रम्प कार्ड पिक हो सकते हैं। आठ ओवर छब्बीस रन दो विकेट। फिर सी सौ पर पाँच में सोलह अच्छे गेंदबाज हैं, रिसेंटली इनका जो है प्रदर्शन लाजवाब रहा है। फिर आर क्यूरे भाई साहब लास्ट के तीन मैच में तो समझ ही नहीं आ रहा है ये क्या पिक आते हैं, लगातार सौ प्लस पॉइंट दे रहे हैं फैंटेसी का। सात ओवर दो गेंद सोलह रन तीन विकेट। असदवल्ला आठ ओवर अड़तीस रन दो विकेट। एस बो चार में इक्कीस, एन वनुआ तीन ओवर चौदह रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लें, आपको दिख जाएंगे के मौर्या, एस के मियाँ। बाकी यहाँ पे किसी को भी टीम स्पिनर में भी डेथ में यूज कर सकता है। रीजन कीर्तिपुर में स्पिनर को अच्छा खासा मदद मिलता है। नेपाल को लेकर बात कर लूँ, लास्ट मैच यूएई के साथ खेल के रहे, जहाँ पे यूएई को उन्होंने वन साइडेड फैंटी दे दी थी। बल्लेबाजी में बात कर लूँ तो कुशल भुर्तेल के थे आठ रन, आसिफ शेख जीरो किए थे, के मल्ला नौ किए थे, रोहित पौडेल सेवेंटी सेवन, भीम सर की twenty nine run, Arif Sheikh forty three, Gulshan Jha thirty seven, Dipen Singh thirty four, Lamichhane दो, सोमपाल कामी दो, ललित राजवंशी यहाँ पे जीरो किए हुए थे। गेंदबाजी में बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ललित राजवंशी सात ओवर पांच गेंद बीस रन पांच विकेट, सोमपाल कामी पांच ओवर छह रन एक विकेट, दीपेन सिंह अरे चार में पंद्रह रन एक विकेट, संदीप लामिछाने चार में चौदह रन एक विकेट, गुलशन झा दो में पंद्रह रन एक विकेट। यहाँ पे कुशल मल्ला को गेंदबाजी करने की जरूरत नहीं पड़ी थी। डेथ ओवर को लेकर बात कर लेंगे, दीपेन सिंह अरे, संदीप लामिछाने आपको दिखेंगे। फिर अगर करण केसी खेलते हैं तो वो आपको डेथ में गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। कभी कभार मैंने देखा है टीम कि मल्ला को भी लास्ट में लेके चले जाते हैं एक दो ओवर करवाने के लिए। अब यहाँ पे हम बात करेंगे बैटर्स टू वॉच नेपाल के तरफ से, तो लास्ट के सात आठ मैच में जिन्होंने सबसे बेहतर प्रदर्शन किया उसमें नाम आता है आसिफ शेख का। दस मैच तीन सौ पैंसठ रन, चालीस का बैटिंग एवरेज, अस्सी का स्ट्राइक रेट। Are Paudel दस मैच तीन सौ इकतालीस रन, सैंतीस का बैटिंग एवरेज, एट्टी वन का स्ट्राइक रेट। फिर यहाँ पे असदवल्ला दस मैच तीन सौ अड़तीस रन, वहाँ पे अगर हम बात करेंगे बैटिंग एवरेज थर्टी फोर के आसपास और स्ट्राइक रेट सेवेंटी एट का। एस बॉ दस मैच दो सौ बिरानवे रन, बत्तीस का बैटिंग एवरेज, उनहत्तर का स्ट्राइक रेट। प्लस पॉइंट इनके पास है कि ये गेंदबाजी में भी अपना हाथ बटा देते हैं। बात करूं बॉलर्स टू वॉच नेपाल के तरफ से, संदीप लामिछाने नौ मैच चौबीस विकेट, इकोनॉमी चार का, स्ट्राइक रेट बीस का। करण केसी नौ मैच तेरह विकेट, इकोनॉमी पाँच दशमलव सात तीन का स्ट्राइक रेट बत्तीस का। और यहाँ से बात करेंगे हेक्यूरे को लेके आठ मैच चौदह विकेट, इकोनॉमी चार का, स्ट्राइक रेट बीस का। असदवल्ला दस मैच तेरह विकेट, इकोनॉमी ऑलमोस्ट चार का और स्ट्राइक रेट twenty seven point two three का। आप दोस्तों स्ट्राइक रेट का मतलब ये होता है कि नॉर्मली इतने बॉल में इनको जाके विकेट मिल जाता है। अगर हम बात करेंगे लास्ट के पांच बैटल को लेकर तो तीन दफा नेपाल की टीम विन की है, दो दफा पीएनजी की टीम विन की है। अगर हम ध्यान देंगे सबसे लास्ट बैटल जो कि नौ मार्च दो हज़ार तेईस को खेला गया था, वहां पे नेपाल पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगा दिए थे टू नाइन सेवन रन, कुशल भोटल के थे फोर्टी फाइव, वहां पे आसिफ शेख हंड्रेड टेन के थे, के मल्ला दो, जी मल्ला ग्यारह, पौडियोल तीस, भीम सर के चौवालीस, दीपेन सिंह एरे सात, आरिफ शेख पंद्रह, करण केसी आठ, लामी छामे ने सात, सोमपाल कामी चार किए थे। गेंदबाजी में ध्यान दीजिएगा एस्कीमिया के ऊपर नौ ओवर एक गेंद अड़तीस रन पांच विकेट, ए नौ दस ओवर पचहत्तर रन एक विकेट, सी सौ पर नौ ओवर अंठावन रन, एन वन तीन में सत्रह रन जीरो विकेट, सी अमीनी दो ओवर इक्कीस रन जीरो विकेट, आर हेक्यूरे दस ओवर पचास रन तीन विकेट, असदवल्ला छह ओवर चौंतीस रन जीरो विकेट। अब यहाँ पे बल्लेबाजी में बात करूँ पीएनजी के तरफ से टोनी गुड़ा पचास के थे, किपलिन तोरीगा छब्बीस, एस बौ तीन, असदवल्ला बयालीस, सी अमीनी चौदह, हिड़ी हिड़ी आठ सौ पर जीरो, एन वनवा खेले थे साठ रन का नौ और पचपन बॉल में तीन चौका चार छक्का, आर एक्यूरे बीस, ए नौ दो और एस के मियाँ पाँच रन। इधर से अगर हम बात करेंगे नेपाल की तरफ से गेंदबाजी में कुशल मल्ला दस ओवर साठ रन एक विकेट, जहां पे उनको एक ही विकेट मिला था, लेकिन स्पेल कंप्लीट डाले थे लामिछाने दस में सैंतीस रन चार विकेट, दीपेन सिंह अरे नौ ओवर एक गेंद सैंतीस रन दो विकेट, पौड्यूल गेंदबाजी कर दिए थे नौ ओवर का इकतीस रन जीरो विकेट, बाकी सोमपाल कामी छह में इकतालीस और करण केसी तीन में चौंतीस दिए थे। अब यहाँ पे एक मैच हम और देखेंगे, वो देखेंगे जो कि इससे छह दिन पहले हुआ था, तीन मार्च दो हज़ार तेईस को। वहां पे क्या हुआ था, नेपाल की टीम तीन विकेट से मैच निकाल ली थी। फिर से वही बात, पीएनजी को एक सौ उन्यासी पे समेटा था। पीएनजी की तरफ से आपके सामने स्कोर बोर्ड है, टियूरा उनचालीस के थे, किपलिंग दोरीगा छब्बीस, एस वो ग्यारह, ए वल्ला ग्यारह, हिरी हिरी इकतीस, जी टोका पंद्रह, सौ पर नौ, हेक्यूरे नौ, एन वनवा चौदह, हिल्ली वारे चार और एस के मियाँ दो। गेंदबाजी में सोमपाल कामी को दो विकेट मिला हुआ था, करण केसी एक विकेट लिए हुए थे, आठ ओवर डाले थे करण केसी, सोमपाल कामी दस डाले थे, लमिछाने नौ ओवर दो गेंद बत्तीस रन एक विकेट, दीपेन सिंह अरे दस ओवर तीस रन दो विकेट, कुशल मल्ला दस ओवर छत्तीस रन एक विकेट। अब बात करें बल्लेबाजी में आसिफ शेख 86 किए हुए थे, बाकी जो है कि मल्ला 23, संदीप लामिछाने 35 किए हुए थे और हारा हुआ मैच आसिफ शेख और लामिछाने ने जितवाया था। इधर से गेंदबाजी में वल्ला को तीन विकेट मिला हुआ था, एस बो को दो विकेट और एस के मियाँ को दो विकेट मिला हुआ था। इससे छह दिन पहले जाएंगे तो एक और मुकाबला होता है ट्वेंटी सेवन फरवरी को, उसको भी हम एक नज़र दे देते हैं दोस्तों। इससे क्या होगा, आपका रिकैप हो जाएगा कि रिसेंट जो आपसी बैटल हुआ है उसमें क्या हुआ है दोनों टीम के बीच में और कौन आपसी बैटल में अच्छा कर रहा है। उससे पहले जो मुकाबला हुआ है वो छब्बीस मार्च दो हज़ार बाईस को हुआ है, उसको हम यहाँ पे ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे। हम सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस को जो है ना उसको हम ध्यान देते हैं क्या हुआ था। पीएनजी पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाते टू हंड्रेड थ्री रन, जहाँ पे किपलिन दोरिका उनतीस के थे, एस बॉ इकतीस, असद वल्ला छत्तीस, सी एम छः, हिड़ी हिड़ी दस, सी सौ पर छत्तीस, आर हेक्यूरे सात, एन वनुआ पच्चीस, ए नौ एक, एस के मियाँ दो।
गेंदबाजी में जो कामयाब रहे तो गुलशन झा, ध्यान रखिएगा नौ ओवर अट्ठाईस रन तीन विकेट। अगर नेपाल की पहले बल्लेबाजी आए तो मिनी जीएल जीएल में आप ट्राई कर लीजिएगा। करण केसी नौ में तीस रन एक विकेट, प्रतीश जीसी छह में सैंतीस रन एक विकेट, संपाल कामी छह ओवर सत्रह रन एक विकेट, के मल्ला आठ ओवर तैंतालीस रन दो विकेट। बल्लेबाजी में कुशल भुर्तेल छप्पन किए हुए थे, आसिफ शेख चौवालीस, मतलब आपसी बैटल में आसिफ शेख का स्टेट्स अच्छा है। जी मल्ला चार, आर पडुअल बीस, आरिफ शेख तैंतीस, दीपेन सिंह ऐरे बाईस, के मल्ला बारह, सोमपाल कामी पाँच। गेंदबाजी में फिर से असद वल्ला को तीन विकेट मिला हुआ था, वनुआ एक विकेट, एसबो एक विकेट, मतलब आपसी बैटल में असद वल्ला का स्टेट्स अच्छा है एंड वनुआ का स्टेट्स अच्छा है, तो इन दोनों के ऊपर आप लोग जो डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पे ध्यान जरूर रखिएगा कि मल्ला का भी यहाँ पे स्टेट्स अच्छा है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे वेन्यू को लेकर, तो कीर्तिपुर में मुकाबला होगा जो कि बैटिंग फ्रेंडली आपको भले ही विकेट दिख रहा हो, लेकिन आप उम्मीद करना कि बॉलर को भी अच्छे खासे मदद है। दो सौ बारह आपको यहाँ पे एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएंगे। पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स में हमेशा पेसर्स को मदद मिलता है यहाँ पे, लेकिन आप स्पिनर्स को आउट ऑफ गेम मत समझना, नेपाल की विकेट होंगी, स्पिनर आपको श्योर शॉट है कि गेम में दिखेंगे। Top players at this venue based on last two years ODI matches में तो रोहित पौडेल ग्यारह मैच खेले, पैंतालीस का बैटिंग एवरेज है। एस एक नौ मैच पैंतीस का बैटिंग एवरेज, अमीनी चार मैच बत्तीस का बैटिंग एवरेज, एन वनुआ चार मैच बत्तीस का बैटिंग एवरेज, एस बॉ चार मैच तीस का बैटिंग एवरेज, दीपेन सिंह ऐरे ग्यारह मैच तीस के आसपास बैटिंग एवरेज। स्ट्राइक रेट के हिसाब से एन वनुआ सबसे ऊपर एक सौ इकतीस का है। गेंदबाजी में लामिछाने आठ मैच खेले, पर मैच दो दशमलव छह विकेट लिए हुए, एस कमिया तीन मैच खेले, पर मैच दो विकेट लिए हुए, एन वनुआ चार मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट, हेक्यूरे चार मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट, करण केसी सात मैच पर मैच एक दशमलव चार विकेट, सोमपाल कामी ग्यारह मैच पर मैच एक दशमलव दो विकेट। औसत को लेकर बात कर लेंगे, इकोन सॉरी औसत नहीं इकोनॉमी को लेकर बात कर लेंगे तो इस वेन्यू पे सबसे जो बेहतर इकोनॉमी है वो दोस्तों है आर हेक्यूरे का। अगर हम बात करेंगे लास्ट के पांच ओडीआई मैच में एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहाँ का तो 245 है, एवरेज टोटल स्कोर यहाँ पे 212 है। टॉस का इंपैक्ट के ऊपर ध्यान दीजिएगा, toss winners opt to bowl first last के पांच में से चार दफा हुआ है, लेकिन दोस्तों लास्ट के पांच में से चार दफा वो टीम विन की है जिसने पहले यहाँ पे बैटिंग की है, तो मतलब कप्तान भले ही गलत डिसीजन लेते हो टॉस के बाद, लेकिन रिजल्ट जो है उनके पक्ष में होते हैं जो पहले यहाँ पे बल्लेबाजी करते हैं। अगर हम बात करेंगे दोनों टीम के लास्ट के पांच ओडीआई मैच को लेकर तो पीएनजी की टीम वैसे यूएई को लगातार फेंटी दे रही है। पीएनजी की टीम लास्ट के पांच में से तीन जीते हैं, दो हारे हैं। नेपाल की टीम लास्ट के पांच में से चार मुकाबला विन किए हैं, एक हारे हैं। और आपसी बैटल को लेकर तो मैंने आपको पहले ही क्लियर किया था कि लास्ट के पांच में से तीन दफा नेपाल की टीम विन की है, जो कि लगातार तीन दफा विन करके आ रही है, और पीएनजी की टीम दो हज़ार बाईस में आमने सामने में दो दफा विन की थी। अब यहाँ पे बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेकर, तो विकेट के पीछे मैंने आसिफ शेख को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। मिनी जीएल जीएल में आप लोग के दोरिका के साथ जा सकते हो।
बैटिंग में बात कर लेंगे आर पौडियोल को हम लेके जाएंगे dream11 पे, फिर बात करेंगे ऑलराउंडर से तो मैं दीपेन सिंह अरे, असद वल्ला, सी पर, उसके बाद अपने टीम में के मल्ला और आर हेक्यूरे को लेके जाने वाला हूँ। हेक्यूरे को लेके मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताने वाला हूँ आगे। पहले देखिए बॉलिंग में लामी चाने, फिर हम अपने टीम में लेके जाएंगे ललित राजवंशी को। अब देखिए छः दो आठ हमारे प्लेयर टीम में प्लेयर हो गए। अब हम यहाँ पे लेके जा सकते हैं अपने टीम में किसको, अब वेन्यू के अकॉर्डिंग के होटल को भी आप बैक कर सकते हो। रीजन मजबूत टीम के प्लेयर हैं, प्लस इनके पास इस पिच पे अच्छा पोटेंशियल होगा रन करने का। मैंने यहाँ पे आर हेक्यूरे को जगह दिया हुआ है, फिर मैं अपनी टीम में लेके जाऊंगा एन वनुआ को। अब मैं देखूंगा कामी और करण केसी इस दो में से कौन खेलते हैं, जो भी खेलेंगे मैं उनको लेके जाऊंगा। अभी के लिए मैंने सोमपाल कामी को जगह दिया हुआ है। अब आप सोमपाल कामी या फिर एन वनुआ में से किसी को ड्रॉप करके के मौर्या या फिर आर हेक्यूरे को ट्राई कर सकते हो। वो हमारा फाइनल जो भी बदलाव होंगे मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। इनके अलावा आप एस कमिया को भी ट्राई कर सकते हो अगर पीएनजी की पहले गेंदबाजी आती है तो। अब बात करूँ dream11 final team preview को लेकर, तो हमारा dream11 का टीम कुछ ऐसा है जहाँ पे मैंने विकेट के पीछे आसिफ शेख को लिया है, फिर बैटिंग में सिर्फ एक बल्लेबाज पौडियोल को लिए हुए, एस बाऊ को मैं फाइनल में ले सकता हूँ। फिर बात करूँ ऑलराउंडर से दीपेन सिंह अरे, असद वल्ला, सी सौ पर के मल्ला के आर हेक्यूरे को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। बॉलिंग से बात कर लेंगे लामी छाने और उसके अलावा सोमपाल कामी, एन वनुआ और ललित राजवंशी को मैंने जगह दिया हुआ है। अब देखिए बाकी जो एप्लीकेशन है वहाँ पे मैं क्या टीम लेके जाने वाला हूँ इस मैच में, तो वहाँ पे दोस्तों हम विकेट के पीछे लेके जाने वाले हैं ए शेख को। उसके बाद हम आएंगे ऑलराउंडर सेक्शन में दीपेन सिंह अरे, असद वल्ला, फिर मैं यहाँ पे लेके जाऊंगा सौपर को, फिर मैं लेके जाऊंगा के मल्ला को। मिनी जीएल जीएल में आप लोग आर हेक्यूरे को ट्राई कर सकते हो। एक प्लेयर के ऊपर और आप लोग ध्यान दे के चलिएगा जिसका नाम है सी अमीनी। काफ़ी टैलेंटेड बल्लेबाज माने जाते हैं, भले इनका रिसेंट फॉर्म अच्छा ना हो। बॉलिंग में मैंने अपने टीम में यहाँ पे संदीप लामिछाने को जगह दिया हुआ है, फिर मैं अपनी टीम में लेके जाऊंगा ललित राजवंशी को। अब पहले मैं आऊँगा बैटिंग सेक्शन में, तो यहाँ पे मैं अपने टीम में लेके जाने वाला हूँ आर पौडियोल को, फिर मैं लेके जाऊंगा एस वो को। उसके अलावा मैं वेट करूंगा टॉस का, और अगर मुझे यहाँ पे जी मल्ला दिख गए खेलते हुए तो मैं यहाँ पे नेपाल के साथ में बल्लेबाज के तौर पे जी मल्ला के साथ जा सकता हूँ, या फिर मैं कुछ अलग कॉल भी ले सकता हूँ। नेपाल की पहले बल्लेबाजी में मैं एस एक या फिर भी सरकी के साथ भी जा सकता हूँ। अभी के लिए मैंने अपनी टीम में फिर से जगह दी टोनी उरा को। फिर बात करूँ यहाँ पे बॉलिंग में, तो बॉलिंग में मैं अभी अपने टीम में एन वनुआ या फिर सोमपाल कामी में से किसी एक को लेके जाऊंगा। अभी मैंने एन वनुआ को जगह दिया हुआ है। बात करूं बाकी सारे आपकी फाइनल टीम प्रीव्यू को लेकर, तो एस एक होंगे विकेट के पीछे, बल्लेबाजी में पौडियोल, एस बॉल, टोनी उरा, ऑलराउंडर में दीपन सिंह अरे, असद वल्ला, के मल्ला, सी पर। बॉलिंग में बात कर लेंगे लामी छाने, एन वनुआ और ललित राजवंशी हमारे टीम में आपको देखने को मिलेंगे। कैप्टन बीसी को लेकर बात कर लूँ तो लामी छाने कैप्टन होंगे। बीसी में सोच रहा हूँ दीपन सिंह अरे, असद वल्ला, के मल्ला, सी पर और ललित राजवंशी के ऊपर यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा। ये जो वेन्यू है ना वो ललित राजवंशी को बहुत ज़्यादा सूट करती है। जैसे कि मैंने आपको पता होगा कई दफ़ा बोला है कि जब भी स्कॉटलैंड बनाम पीएनजी का मुकाबला हो, एक गेंदबाज है स्कॉटलैंड का जीमैन, उनको दोस्तों मुझे लगता है कि हमेशा स्कॉटलैंड की टीम जो है वो पीएनजी के साथ ही लेके आते हैं, क्योंकि उनको पता होता है जब भी पीएनजी के साथ खेलेंगे वो दो तीन विकेट प्लस बल्लेबाजी से भी कंट्रीब्यूट करके पॉइंट वहाँ पे दे देते हैं। अभी मैंने कैप्टनसी यहाँ पे लामिछाने, वीसी मैंने दीपेंद्र सिंह एरे को रखा हुआ है। बाकी टॉस के बाद अगर कोई बदलाव होगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। dream11 पे भी मैं सेम काम करता हूँ, कैप्टनसी का जो बारह है वो मैं सौंप देता हूँ यहाँ पे लामिछाने को और वीसी मैं बना देता हूँ दीपेंद्र सिंह एरे को। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और समझदारी से जो मैंने आपको जीएल मिनी जीएल का पैटर्न बताया उसको फॉलो कीजिए और आराम से जीएल मिनी जीएल में टॉप रैंक लेके आइए। मुझे उम्मीद है फिर से उनतीस रुपीज़ में मुझे मेरे जो पीआर फैमिली है उनमें से कोई ना कोई एक लाख या फिर दो लाख रुपीज़ लेकर कल जरूर आएंगे। मैं स्क्रीनशॉट का इंतजार करूंगा आपका।